गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स, एक से पाँच तक ऑलरेडी अपलोडेड है। ये Eduteria Vol 1 का Bihar si mains का प्रैक्टिस सेट चलाया जा रहा है। साथ ही साथ प्लेटफॉर्म वॉल्यूम टू के सारे सेट्स अवेलेबल हैं। अगर आप नहीं देखे हैं तो जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। और एक और चीज़ मैं आप लोगों से पूछना चाह रहा हूँ, आप लोग मुझे सेट का एक एग्जैक्ट टाइमिंग बता दीजिए, जो टाइमिंग आप लोगों के लिए सबसे ज़्यादा सूटेबल है, उस टाइमिंग पे मैं लाइव आके आप लोगों को प्रैक्टिस सेट डेली बेस पे अवेलेबल करवा दूंगा। तो आप मुझे एग्जैक्ट टाइमिंग कमेंट करके आप लोग अपने अकॉर्डिंग बता दीजिएगा। चलिए अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो ये कह रहा है कि किस रुधिर वर्ग का कोई एंटीबॉडी नहीं होता है। तो देखिए हम लोग पढ़े थे ए का एंटी एंटीबॉडी होता है बी, बी का होता है ए, और ए बी का कोई नहीं होता है, और ओ का ए और बी दोनों होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number D, A B. A B का कोई भी एंटीबॉडी नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number second. Question number second कह रहा है आमाशय से कौन सा एंजाइम का स्राव होता है। तो आमाशय से रेनिन एंजाइम का स्राव होता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। जो लाइपेज है, एमाइलेज है और ट्रिप्सिन है, ये सब का जो होता है ये अग्नाशय से ये सारा एंजाइम का स्राव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number third. Question number third कह रहा है जीव के किस भाग से मीठे स्वाद का आभास होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अग्र भाग से मुझे मीठे का आभास होता है, पीछे वाले भाग से कड़वा का अभाव मतलब आभास होता है, और बगल के भाग से भा, भाग से खट्टा का आभास होता है। क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है फाइब्रिनोजेन नामक प्रोटीन का उत्पादन किस अंग से होता है। तो फाइब्रिनोजेन नामक जो प्रोटीन है उसका उत्पादन यकृत से होता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो हमारा सही आंसर है। और यही फाइब्रिनोजेन जो नामक प्रोटीन है यही रक्त के थक्का बनाने के लिए सबसे ज़्यादा अनिवार्य प्रोटीन है। क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है इंसुलिन के अतिस्रवण से कौन सा रोग होता है। तो इंसुलिन के अतिस्रवण से जो रोग होता है वो होता है हाइप्लो हाइपोग्लोइमिसिया, ठीक है। और इसी के कारण क्या होता है, इस रोग के कारण क्या होता है कि जनन क्षमता में कमी आ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six. Question number six कह रहा है इसमें स्रवसनी पदार्थ कौन नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, vitamin. Question number seven कह रहा है निम्न में से कौन परिजीवी रोग नहीं है। परिजीवी रोग का मतलब होता है वो कौन सा ऐसा रोग है जो प्रोटोजोआ से नहीं होता है। तो देखिए डेंगू ज्वार जो होता है यही नहीं है, क्योंकि डेंगू ज्वार जो है वो विषाणु से रोग होता है। बाद बाकी पायरिया, पेचिस और कालाजार ये तीनों जो है वो प्रोटोजोआ से होता है।
क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है आलू के कुल का नाम क्या है? तो आलू का जो कुल का नाम है वो है सेलेनेसी। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर है, सेलिनेसी। और साथ ही साथ आलू के साथ याद रखिएगा ये मिर्च, बैगन, टमाटर, ये सब का जो कुल का नाम है वो है सोलेनेसी। बाद बाकी लिलीएसी की बात करते हैं तो ये लहसुन और प्याज के कुल का नाम है। ग्रेमिनेसी, ग्रेमिनेसी की बात करते हैं तो ये गेहूं, मक्का, गन्ना, चावल, बाजरा, ये सब के कुल का नाम है। और कंपोजिट की अगर बात करते हैं तो गेंदा, सूरजमुखी, सलाद, ये सब जो है वो कंपोजिट के कुल का नाम है। क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है निम्न में से कौन प्राथमिक उपभोक्ता नहीं है। प्राथमिक उपभोक्ता देखिए इसमें कौन नहीं है। अगर हम बात गाय की करते हैं तो ये प्राथमिक उपभोक्ता है, बकरी भी प्राथमिक उपभोक्ता है, भैंस भी प्राथमिक उपभोक्ता है, लेकिन मोर जो है वो प्राथमिक उपभोक्ता नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten. Question number ten कह रहा है भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहाँ स्थित है? तो देखिए ये दो चीज पूछा जाता है, यहाँ कंफ्यूजन का थोड़ा सा चांस रहता है। एक कंफ्यूजन का चांस क्या रहता है, एक पूछा जाता है वन अनुसंधान केंद्र, तो अगर वन अनुसंधान केंद्र पूछ दिया जाएगा तब तो आंसर हो जाएगा देहरादून, लेकिन यहाँ पूछा है भारतीय वन प्रबंधन संस्थान, तब आंसर हो जाएगा भोपाल। क्लियर है। अगर वन अनुसंधान केंद्र पूछेगा तब आंसर होगा देहरादून, और अगर वन भारतीय वन प्रबंधन संस्थान पूछेगा तब आंसर हो जाएगा भोपाल। क्लियर है। अगर हम बात नई दिल्ली की करते हैं तो नई दिल्ली से याद रखिएगा भारत मौसम विज्ञान संस्थान, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, ये दोनों कहाँ है? नई दिल्ली में स्थित है। अगर हम बात लखनऊ की करते हैं तो लखनऊ से एक इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, औद्योगिक विष विज्ञान अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? लखनऊ में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven. Question number eleven कह रहा है दाब बढ़ाने से द्रव के क्वथनांक मतलब बॉइलिंग पॉइंट पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो देखिए जैसे जैसे हम दाब बढ़ाएंगे जो बॉइलिंग पॉइंट होगा वो बढ़ जाएगा, और जैसे जैसे हम लोग दाब घटाएंगे तो जो क्वथनांक होगा मतलब बॉइलिंग पॉइंट होगा वो भी घट जाएगा। मतलब दूसरे वर्ड में हम लोग कह सकते हैं दाब और जो क्वथनांक यानी बॉइलिंग पॉइंट है वो एक दूसरे से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कह रहा है ट्यूमर का पता लगाने में किस समस्थानिक का उपयोग होता है? तो देखिए ट्यूमर का अगर हमको पता लगाना होगा तब होगा आर्सेनिक 74 का हम लोग उपयोग करते हैं ट्यूमर का पता लगाने में। अगर हम सोडियम 24 की बात करते हैं तो सोडियम 24 रक्त के थक्के का पता लगाने में इसका यूज किया जाता है। फास्फोरस 24 की बात करते हैं तो ये ल्यूकेमिया के उपचार में इसका प्रयोग किया जाता है। और लोहा 59 की बात करते हैं तो ये अरक्ता रोग का पता लगाने में इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirteen. Question number thirteen कह रहा है परमाणु बंधन कितने प्रकार के होते हैं? जो केमिकल बॉन्डिंग होती है वो तीन टाइप के होती है, इलेक्ट्रोवैलेंट, कोवैलेंट और कोऑर्डिनेट बॉन्ड। मतलब वैद्युत संयोजिक बंधन, सहसंयोजिक बंधन और उपसहसंयोजिक बंधन। तो ये तीन प्रकार के होते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fourteen. Question number fourteen कह रहा है निम्न में से किस अम्ल की प्रबलता सबसे अधिक होती है?
देखिए, अम्ल की प्रबलता का सिंपल सा मतलब क्या होता है ये पहले समझ लीजिए। कोई भी अम्ल जो जल में घुलकर पूरी तरह से विभाजित हो और हाइड्रोजन आयन दे, उस अम्ल को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रबल अम्ल बोलते हैं। तो अगर हम बात यहाँ पे करते हैं तो सबसे ज़्यादा यहाँ अम्ल की जो प्रबलता होगी वो होगा एच सी एल में, यानी हाइड्रोक्लोरिक एसिड में। हाइड्रोक्लोरिक एसिड के बाद यहाँ ऑप्शंस की अगर हम बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा होगा एच सी एल में, यानी हाइड्रोक्लोरिक एसिड, उसके बाद आएगा एच एन ओ थ्री यानी नाइट्रिक एसिड, उसके बाद आएगा H two S O four यानी सल्फ्यूरिक एसिड, और फिर आएगा C H three C double O H यानी एसेटिक एसिड। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है कोणीय संवेग का मात्रक क्या होता है। कोणीय संवेग यानी एंगुलर मोमेंटम की बात कर रहा है, तो एंगुलर मोमेंटम का मात्रक होता है जूल सेकेंड या तो फिर KG metre square per second. तो यहाँ जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, KG metre square per second. Next question है क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 सुमेलित करने के लिए कह रहा है, बैरोमीटर की अगर बात करते हैं तो बैरोमीटर वायु दाब मापने वाला यंत्र है। ऑडियोमीटर की ऑडियोमीटर की अगर बात करते हैं तो ये ध्वनि की तीव्रता मापने वाला यंत्र है। और अगर अल्टीमीटर की बात करते हैं तो ये उड़ते हुए विमान की ऊंचाई मापने वाला यंत्र है। और अमीटर की बात करते हैं तो ये विद्युत धारा मापने वाला यंत्र है। मतलब ये सब कुछ जो है वो सामने सामने लिखा हुआ है। इसको अगर आप सही से अरेंज कीजिएगा तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है कि रेडियो सक्रियता की खोज किसने किया था। तो रेडियो सक्रियता यानी रेडियो एक्टिविटी की बात कर रहा है, तो रेडियो एक्टिविटी की खोज किया गया था एक फ्रेंच के वैज्ञानिक थे हेनरी बेकरल के, के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, लेकिन फिर बाद में रेडियो एक्टिविटी की सक्रियता ये तीनों ने मिलकर इस पे काम किया था। पी क्यूरी, हेनरी बेकरल और एम क्यूरी तीनों ने बाद में मिलकर काम किया था। लेकिन सबसे पहले हेनरी बेकरल जो थे यही फर्स्ट पर्सन थे जिन्होंने कि डिस्कवर किया था एविडेंस ऑफ रेडियो एक्टिविटी। फिर इन लोगों को 1920, 1903 में नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था ये रेडियो एक्टिविटी खोज के लिए। क्लियर है? और फिर रेडियो एक्टिविटी से एक और चीज़ याद रखिएगा, ये जो रेडियो एक्टिविटी का जो एसआई यूनिट है वो भी बैकरल है और ये इन्हीं हेनरी बैकरल के नाम पे रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है मुक्त रूप से लटकी हुई चुंबकीय सुई का अक्ष भौगोलिक अक्ष के साथ कितने डिग्री का कोण बनाता है। तो जो मुक्त रूप से लटकी हुई चुंबकीय सुई का जो अक्ष होगा वो भौगोलिक अक्ष के साथ 18 डिग्री का कोण बनाता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है आंख के रंग का मतलब किसके रंग से होता है। तो देखिए आंख के रंग का मतलब सिंपल सा होता है आइरिस का रंग। ठीक है, आइरिस होता क्या है, आइरिस की अगर हम बात करते हैं तो आइरिस ही रिस्पॉन्सिबल होता है किस चीज़ के लिए, जो कि हम लोग कंट्रोल करते हैं किसी भी चीज़ का। मतलब सिंपल सा कहने का मतलब है कि iris is responsible for controlling the diameter and size of the pupil and thus the amount of light reacting the retina. जो आइरिस होता है वही रिस्पॉन्सिबल होता है प्यूपिल के डायमीटर और साइज को कंट्रोल करता है और आँख के पास कितना लाइट जाना है। जैसे कि अगर आप लोग धूप में बाहर निकलते हैं तो एकदम से आपका जो आँख होता है वो एडजस्ट करने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो यही होता है वो रेटिना ही डिसाइड करता है कि कितना लाइट को अंदर लेना है, कितना बाहर देना है, मतलब रेटिना सॉरी आइरिस ही कंट्रोल करता है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कह रहा है पदार्थ की चौथी अवस्था कौन सी है। तो आपने पढ़ा होगा कि पदार्थ की पांच अवस्थाएं होती है, ठोस, द्रव और गैस, चौथी है प्लाज्मा और पांचवी है बोस आइंस्टीन। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी प्लाज्मा, क्योंकि ये चौथी अवस्था पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन कह रहा है अंतरिम सरकार में वित्त मंत्री किसे बनाया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B Liaquat Ali Khan को अंतरिम सरकार में वित्त मंत्री बनाया गया था। क्लियर है। लेकिन अगर आपसे कोई पूछ दे कि स्वतंत्र भारत का जो पहला मंत्रिमंडल था उसमें किसको वित्त मंत्री बनाया गया था, तो उसमें बनाया गया था पसुमुगम सेठी को पहला वित्त मंत्री बनाया गया था, जो स्वतंत्र भारत का पहला मंत्रिमंडल था, उन्नीस सौ सैंतालीस की बात कर रहा है ये। लेकिन यहाँ अंतरिम सरकार की में वित्त मंत्री पूछा है तब सही आंसर हो जाएगा लियाकत अली खान के। और अंतरिम सरकार में ये जो आसफ अली है, इस आसफ अली को रेलवे विभाग दिया गया था और जॉन मथाई को क्या दिया गया था, उद्योग एवं आपूर्ति मंत्री दिया गया था। अंतरिम सरकार से कुछ और चीज याद रखिएगा, जैसे अंतरिम सरकार में जवाहरलाल नेहरू को मंत्रिमंडल का प्रमुख बनाया गया था, सरदार वल्लभ भाई पटेल को गृह सूचना और प्रसारण मंत्री का कार्यभार दिया गया था। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है किस योजना के आधार पर संविधान सभा का गठन हुआ था। तो संविधान सभा का जो गठन हुआ था वो कैबिनेट मिशन द्वारा जो प्रस्तावित योजना था उसके अनुरूप जुलाई 1946 में संविधान सभा का गठन हुआ था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कैबिनेट योजना। देखिए फरवरी 1946 की अगर बात करते हैं तो फरवरी 1946 में ब्रिटिश सरकार ने कैबिनेट मिशन भारत भेजने की घोषणा किया था और जो 24 मार्च 1946 को भारत पहुंचा और उसी के विभिन्न सुझाव के आधार पर ही संविधान सभा का गठन किया गया और फिर जुलाई 1946 में संविधान सभा का गठन हो गया। क्लियर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में विधि के समक्ष समता के अधिकार का प्रावधान है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद 14 में। देखिए ये बात कर रहा है यहाँ पे मौलिक अधिकार की, और मौलिक अधिकार की अगर हम बात करते हैं तो वो भाग 3 में वर्णित है और यूएसए के संविधान से लिया गया है और अनुच्छेद 12 से 35 में उसका वर्णन है। तो अनुच्छेद 14 की अगर बात करते हैं तो अनुच्छेद 14 में ही है विधि के समक्ष समता का अधिकार। अनुच्छेद 15 की अगर बात करते हैं तो अनुच्छेद 15 ये कहता है कि धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म के आधार पर विभेद का प्रतिषेध। अनुच्छेद 20 की बात करते हैं तो अनुच्छेद 20 में कहता है अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण, और अनुच्छेद 21 कहता है प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number twenty four. Question number twenty four कह रहा है किस संविधान संशोधन द्वारा लोकसभा एवं विधानसभा के कार्यकाल को पाँच साल से बढ़ाकर छह वर्ष कर दिया गया था। तो ये कब किया गया था? ये किया गया था बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जिसको कि हम लोग मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं। देखिए अगर हम बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर की बात करते हैं तो इसमें क्या-क्या जो मेन चीज हुआ था अमेंडमेंट वो मैं आप लोगों को बता देता हूं। दस मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था अनुच्छेद इक्यावन के क और भाग चार के अंतर्गत जोड़ा गया था, ठीक है। और प्रस्तावना में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष एवं एकता और अखंडता शब्द जोड़े गए थे। राष्ट्रपति को कैबिनेट की सलाह मानने के लिए बाध्य कर दिया गया था। लोकसभा एवं विधानसभाओं की अवधि को पाँच वर्ष से बढ़ाकर छह वर्ष कर दिया गया था। और जो संसद विधानमंडल जो कोरम समा कोरम कोरम आप लोगों को पता ही होगा कि जो एक बटा दस सदस्य की अनिवार्यता थी उसको भी समाप्त कर दिया गया था। क्लियर है। लेकिन फिर जैसे ही चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ, जिसको कब हुआ, चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर, और इसमें इसी में फिर जो चीज़ किया गया था मतलब बयालीसवां संविधान संशोधन में उसको कुछ को हटा दिया गया, जैसे कोरम व्यवस्था को पूर्णतः रखा गया, मतलब एक बटा दस अनिवार्य ही कर रखा गया, और लोकसभा विधानसभा को पुनः पाँच वर्षों के लिए कर दिया गया। राष्ट्रपति एक बार कैबिनेट के पास पुनर्विचार के लिए भेज सकता था। क्लियर है। और इसमें एक और चीज था कि राष्ट्रीय आपात में आंतरिक अशांति के स्थान पर सशस्त्र विद्रोह को जोड़ा गया था। ठीक है, क्लियर है। चलिए अगर हम बात और करते हैं, अगर हम बात चौबीसवें संविधान संशोधन की करते हैं तो चौबीसवां संविधान संशोधन जो है वो उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था, और जो गोलकनाथ के मामले में उत्पन्न स्थिति थी इसी के संदर्भ में चौबीसवां संविधान संशोधन पारित हुआ था। अगर हम बात छप्पनवें संविधान संशोधन की करते हैं तो ये नाइनटीन एटी सेवन में हुआ था और गोवा को पच्चीसवां राज्य का दर्जा मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number twenty five. Question number twenty five कह रहा है कि भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचक मंडल द्वारा होता है जो, तो देखिए उपराष्ट्रपति की अगर हम चुनाव की बात करते हैं तो उपराष्ट्रपति का जो चुनाव है वो अनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर एकल संक्रमण मत के द्वारा और गुप्त मतदान से होता है, जिसमें संसद के दोनों सदनों के सदस्य या तो वो निर्वाचित हों या तो फिर मनोनीत हों, दोनों सदस्य मतलब दोनों सदनों के सदस्य भाग लेते हैं। ठीक है, लेकिन याद रखिएगा कि इसमें राज्य विधानमंडल के जो सदस्य होते हैं वो भाग नहीं लेते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, संसद के दोनों सदनों से मिलाकर सदस्यों से मिलकर बनता है। और अगर हम उपराष्ट्रपति की बात करते हैं तो अनुच्छेद छियासठ के अनुसार है उपराष्ट्रपति, अनुच्छेद सड़सठ के अनुसार है उनकी पदावधि, और अनुच्छेद अड़सठ यानी अड़सठ के अनुसार है उनकी पद मुक्ति। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number twenty six. Question number twenty six कह रहा है कि पंचायती राज से संबंधित विभिन्न समितियों को कालानुक्रम के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। देखिए, अशोक मेहता समिति की बात करते हैं तो ये बात कर रहा है उन्नीस सौ सतहत्तर की, ठीक है। थुंगन समिति की बात करते हैं तो ये बात कर रहा है उन्नीस सौ अट्ठासी की। एल एम सिंघवी समिति की बात करते हैं तो ये बात कर रहा है उन्नीस सौ छियासी की। और जीबी जीबी के राव समिति की बात करते हैं तो ये बात कर रहा है उन्नीस सौ पचासी की। अगर आप अब इसको सही से अरेंज कर लीजिएगा तो आपका जो सही आंसर आएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। यहाँ से एक और चीज़ याद रखिएगा, एक और इंपॉर्टेंट समिति है पंचायती राज से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बलवंत राय मेहता समिति, जो कि है उन्नीस सौ संतावन में। क्लियर है। अगर हम बात पंचायती राज की करते हैं तो ये तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे, भाग नौ, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस और अनुसूची ग्यारह। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27 कह रहा है कि राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग महाभियोग प्रारंभ करने के लिए संसद के किसी भी सदन में कम से कम कितने सदस्यों द्वारा प्रस्ताव प्रस्तुत किया जाना चाहिए। सबसे पहले तो याद रखिए कि राष्ट्रपति के विरुद्ध जो महाभियोग लगता है ये यूएसए के संविधान से लिया गया है। राष्ट्रपति और राष्ट्रपति पर महाभियोग महाभियोग दोनों लिया गया है यूएसए के संविधान से, मतलब संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से। अब बात करते हैं महाभियोग की। महाभियोग का मतलब अनुच्छेद इकसठ में महाभियोग का वर्णन है, प्रक्रिया का वर्णन है। और कब लगाया जा सकता है? जब राष्ट्रपति पर संविधान का उल्लंघन करने का आरोप होगा। ठीक है। महाभियोग से के समय याद रखिएगा कि महाभियोग जो है वो संसद के किसी भी सदन में प्रारंभ किया जा सकता है, लाया जा सकता है महाभियोग का प्रस्ताव। ठीक है। और इस आरोपों पर एक सदन के 25% सदस्यों का हस्ताक्षर होना जरूरी है, मतलब एक बटा चार एक चौथाई सदस्यों का होना हस्ताक्षर होना जरूरी है। जिस भी सदन में लगाया जाएगा उस सदन के एक बटा चार का जरूरी है। और फिर अगर वहाँ दो तिहाई बहुमत से पारित हो जाता है तो फिर वो दूसरे सदन में चला जाएगा और वहाँ भी अगर दो तिहाई बहुमत से पारित हो जाता है तो इसको मान्य माना जाएगा। और एक चीज याद रखिएगा कि लेकिन महाभियोग प्रस्ताव लाने से पहले चौदह दिन पूर्व राष्ट्रपति को नोटिस देना होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कुल सदस्य के 25% यानी एक चौथाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 कह रहा है कि भारत की संचित निधि से राज्यों की सहायता अनुदान किसकी सिफारिश पर दिया जाता है। तो देखिए, भारत की जो संचित निधि से राज्यों को जो सहायता अनुदान दिया जाता है वो दिया जाता है वित्त आयोग के सिफारिश पर। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा सही आंसर है। लेकिन ये जो सिफारिश होता है वो सलाहकारी होता सकता है, मतलब भारत सरकार वित्त आयोग का सिफारिश जो है वो मान भी सकता है और नहीं भी मान सकता है। ये पूरी तरह से भारत सरकार पर निर्भर करता है। क्लियर है। भारत के संविधान अनुच्छेद भारत के संविधान में अनुच्छेद 280 के अंतर्गत अर्ध न्यायिक निकाय के रूप में वित्त आयोग का गठन पांच वर्ष पर राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। वित्त आयोग में एक अध्यक्ष होता है और चार अन्य सदस्य होते हैं और वित्त आयोग के सिफारिश पर ही राज्यों को सहायता अनुदान दिया जाता है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 कह रहा है सरकार को राजस्व एकत्रित करने का अधिकार किस विधेयक द्वारा प्रदान किया जाता है? तो ये भी किया जाता है वित्त विधेयक द्वारा। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirty. Question number thirty कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा प्रस्ताव सरकार द्वारा प्रस्तुत किया जा सकता है? तो देखिए सरकार द्वारा यानी जो सरकार सत्ता में है उसकी बात कर रहा है, तो सरकार के द्वारा विश्वास प्रस्ताव ही प्रस्तुत किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा सही आंसर होगा। और विश्वास प्रस्ताव जो है वो सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में पेश किया जाता है और ये लोकसभा में बहुमत साबित करने के लिए प्रस्तुत किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty one. Question number thirty one कह रहा है गिद्ध संरक्षण परियोजना किस वर्ष प्रारंभ हुई थी? तो गिद्ध संरक्षण परियोजना जो है वो वर्ष 2006 में आरंभ किया गया था। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो हमारा सही आंसर है। देखिए एक जो दवा थी डिक्लोफेनेंस, डिक्लोफेनेंस एक नामक एक दवा थी, इसी के कारण गिद्धों की मौतों में बहुत तेजी से वृद्धि हुई थी, इसीलिए गिद्धों की सुरक्षा के लिए 2006 में गिद्ध संरक्षण परियोजना प्रारंभ की गई थी। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirty two. Question number thirty two कह रहा है राउरकेला स्टील प्लांट किस देश के सहयोग से लगाया गया था? तो राउरकेला जो स्टील प्लांट है वो जर्मनी के सहयोग से उन्नीस सौ तिरपन में लगाया गया था। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, रूस से। याद रखिएगा रसिया से हम लोग भिलाई जो छत्तीसगढ़ है वो प्लांट लगाए थे 1955 में। ब्रिटेन से दुर्गापुर का जो प्लांट है पश्चिम बंगाल में वो हम लोग लगाए थे 1956 में। और ये जो तीनों है मतलब राउरकेला, दुर्गापुर और भिलाई, ये तीनों दूसरी पंचवर्षीय योजना के में लगाया गया था। फिर जाके तीसरी पंचवर्षीय योजना से भी याद रखिएगा उन्नीस सौ छियासठ में, यानी तीसरी पंचवर्षीय योजना में यूएसएसआर मतलब रूस के मदद से बोकारो इस्पात कारखाना लगाया गया था। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirty three. Question number thirty three कह रहा है मुखौटा एवं युद्ध नृत्य किस राज्य का लोक नृत्य है? तो मुखौटा और युद्ध नृत्य जो है वो अरुणाचल प्रदेश का है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, अगर हम बात उड़ीसा की करते हैं तो उड़ीसा से याद रखिएगा कुछ लोक नृत्य जैसे कि दलखाई, छाऊ, कर्मनाच। अगर कर्नाटक की बात करते हैं तो कर्नाटक से याद रखिएगा यक्षगान, करगा। और अगर आसाम की बात करते हैं तो आसाम से याद रखिएगा बिहू, सतरिया, ये सब आसाम का लोक नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirty four. Question number thirty four कह रहा है किस मंत्रालय द्वारा हाल ही में उम्मीद पहल का शुभारंभ किया गया था? देखिए ये उम्मीद बात कर रहा है इसकी U double M I D है उम्मीद। क्या है? U double M I D है उम्मीद। उम्मीद का फुल फॉर्म होता है unique methods of management and treatment of inherited disorders, मतलब नवजात शिशुओं में से संबंधित अनुवांशिक बीमारियों से निपटने के लिए ये पहल शुरू किया गया था। और किसके द्वारा शुरू किया गया था? केंद्रीय स्वास्थ्य एवं कल्याण मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा। कब? सितंबर 2019 में शुरू किया गया था और डॉक्टर हर्षवर्धन के द्वारा इसका शुभारंभ किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirty five. Question number thirty five कह रहा है हाल ही में जारी लिंग भेद सूचकांक 2019 में भारत का स्थान क्या है। देखिए कोई भी सूचकांक जो होगा उससे तीन चीज जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो पूछा जाता है। पहला उसमें भारत का स्थान, दूसरा उसमें नंबर वन पे कौन है और तीसरा उसका जारीकर्ता कौन है, किसके द्वारा जारी किया जा सकता है। एक इंडेक्स से ये तीन चीज़ ही आप लोगों को पढ़ना है। अगर हम बात लिंग भेद सूचकांक 2019 की करते हैं तो इसमें जो भारत का स्थान था वो था 112, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर है। प्रथम स्थान पे मतलब टॉप पे रहा था आयरलैंड, और इसको जारी कौन करता है? इसको जारी करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, जिसको हम लोग बोलते हैं विश्व आर्थिक मंच। विश्व आर्थिक मंच की बात करते हैं तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर में हुई है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है स्विट्जरलैंड में। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirty six. Question number thirty six कह रहा है चौबीसवां शीतकालीन ओलंपिक खेल 2022 किस देश में आयोजित किया जाएगा। ये चौबीसवां शीतकालीन ओलंपिक खेल की बात कर रहा है तो ये बीजिंग चाइना में आयोजित किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और साथ ही साथ पच्चीसवां का भी शेड्यूल जारी है तो वो भी आप लोग याद रखिएगा। पच्चीसवां जो शीतकालीन है वो दो हज़ार छब्बीस में होगा और कहाँ होगा? इटली में होगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty seven. Question number thirty seven कह रहा है अब्देल मजीद तेबाने ने हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ग्रहण किया है? तो ये अल्जीरिया के राष्ट्रपति बने हैं, तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो हमारा सही आंसर है। अगर हम बात अल्जीरिया की करते हैं तो अल्जीरिया की कैपिटल है अल्जीरियस और यहाँ की करेंसी है अल्जीरियाई दिनार। अगर हम बात क्यूबा की करते हैं तो क्यूबा से याद रखिएगा, क्यूबा के प्रधानमंत्री का नाम है मैनुअल मारेरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty eight. Question number thirty eight कह रहा है कि एशिया तथा उत्तरी अमेरिका किसके द्वारा पृथक होते हैं। अगर एशिया और उत्तरी अमेरिका की बात करता है तो ये जो है वो बेरिंग जल डमरू मध्य से पृथक होते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा सही आंसर है। ठीक है, अगर हम बात बॉस जल डमरू मध्य की करते हैं तो इससे याद रखिएगा बॉस जल डमरू मध्य जो है वो ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया को पृथक करता है और ग्रेट ऑस्ट्रेलियन व्हाइट और तस्मान सागर को जोड़ता है। अगर हम बात डोवर जल डमरू मध्य की करते हैं तो डोवर जल संधि, डोवर जल संधि से याद रखिएगा ये इंग्लिश चैनल और उत्तरी सागर को जोड़ती है और डोवर जल डमरू मध्य से जाने वाली एक चैनल सुरंग है जिनका जिसका नाम है, जो जाने वाली एक चैनल सुरंग है वो यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस को जोड़ती है। क्लियर है? अगर हम बात कुक जल डमरू मध्य की करते हैं तो कुक जल डमरू मध्य जो है वो उत्तरी न्यूजीलैंड को दक्षिणी न्यूजीलैंड, जो उत्तरी न्यूजीलैंड है इसको दक्षिणी न्यूजीलैंड से अलग करता है और तस्मान सागर और दक्षिण प्रशांत महासागर को जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirty nine. Question number thirty nine कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी महासागरीय धारा अटलांटिक महासागर में नहीं पाई जाती है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पेरू धारा, क्योंकि जो पेरू धारा है वो प्रशांत महासागर में दक्षिण अमेरिका के पश्चिम तट के सहारे प्रभावित होने वाली एक ठंडी धारा है, इसी को हम लोग पेरू धारा या फिर हम्बोल्ट जलधारा कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बाद बाकी जो गल्फ स्ट्रीम है, ब्राजील धारा है और जो कनारी धारा है ये देखिए जो गल्फ स्ट्रीम है और ब्राजील धारा है, ये जो है ये दोनों गर्म जल धाराएं हैं जो अटलांटिक महासागर में चलती है, और कनारी धारा जो है ये ठंडी जल धारा है और ये भी अटलांटिक महासागर में ही चलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 कह रहा है उत्तरी ध्रुव में भारत के अनुसंधान केंद्र का नाम क्या है? तो उत्तरी ध्रुव में भारत के अनुसंधान केंद्र का नाम है हिमाद्री। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम बात दक्षिणी ध्रुव की कर लेते हैं तो दक्षिणी ध्रुव में है गंगोत्री, मैत्री और एक और है क्या, गंगोत्री और मैत्री और भारती। ठीक है, ये तीनों जो है वो दक्षिण ध्रुव में भारत के अनुसंधान केंद्र हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 41। क्वेश्चन नंबर 41 कह रहा है उत्तरी अमेरिका के शीतोष्ण घास स्थल को किस नाम से जाना जाता है? तो उत्तरी अमेरिका के शीतोष्ण घास स्थल को पियरी नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा सही आंसर है। और ये जो उत्तरी अमेरिका का पियरी है इसका जो विकास है वो अमेरिका और कनाडा में पश्चिम में रॉकीज पर्वत और पूर्व में पन, पर्णपाती वनों के माध्यम से हुआ है। ठीक है, अगर हम बात पंपास की करते हैं तो पंपास से याद रखिएगा, पंपास जो है वो दक्षिण अमेरिका के अर्जेंटीना में विकसित घास का एक मैदान है। अगर हम बात डाउन्स की करते हैं तो डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है और स्टेपी की अगर बात करते हैं तो यूक्रेन और दक्षिण पश्चिम रूस में घास के मैदान को हम लोग क्या बोलते हैं, स्टेपी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 42। क्वेश्चन नंबर 42 कह रहा है कि सदाबहार किस्म के वन किन क्षेत्रों में पाए जाते हैं? तो सदाबहार किस्म के जो वन हैं वो भूमध्य रेखीय क्षेत्र में यानी विषुवतीय प्रदेश में पाए जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और इन वनों में सदाबहार वृक्ष जैसे कि रबड़, बांस, एबोनी, महोगनी, बेत, ये सारे वृक्ष पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 43। क्वेश्चन नंबर 43 कह रहा है निम्न में से कौन से ग्रहों के चारों ओर घूमने वाले उपग्रह नहीं हैं? तो देखिए इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो ये हो जाएगा बुध और शुक्र, क्योंकि बुध और शुक्र के ग्रहों के उपग्रहों की संख्या कितनी है, जीरो है। तो बुध और शुक्र होगा सही आंसर यानी ऑप्शन नंबर सी। अगर हम बात बुध की करते हैं तो बुध से याद रखिएगा ये सौर मंडल में सूर्य का सबसे निकटतम ग्रह है और इस ग्रह पर ही कैलोरिस बेसिन पाया जाता है। क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि कैलोरिस बेसिन कहाँ पाया जाता है, तो वो बुध ग्रह पे ही पाया जाता है। अगर हम बात शुक्र की करते हैं तो शुक्र को भोर का तारा कहा जाता है, पृथ्वी की बहन कहा जाता है और ये पृथ्वी की सबसे निकटतम ग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है आबादी की वृद्धि दर का तात्पर्य क्या है? तो देखिए आबादी के वृद्धि का तात्पर्य क्या है, जन्म दर में यानी जो बर्थ रेट है उसमें ग्रोथ हो जाएगा और डेथ रेट में क्या हो जाएगी, कमी आ जाएगी, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं। सिंपल सा कहने का मतलब है जन्म दर और मृत्यु दर के बीच के अंतर को ही आबादी वृद्धि या फिर जनसंख्या वृद्धि हम लोग कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा जन्म और मृत्यु दरों के बीच अंतर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 45। Question number 45 कह रहा है इंदिरा गांधी नहर को किन नदियों से पानी मिलती है। इंदिरा गांधी नहर की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसको सतलज और ब्यास से पानी मिलता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इंदिरा गांधी नहर से याद रखिएगा इंदिरा गांधी नहर भारत की सबसे बड़ी सिंचाई नहर है। ठीक है, इस नहर का उद्घाटन 31 मार्च उन्नीस सौ अंठावन को हुआ था और फिर उन्नीस सौ चौरासी में इसका नाम इंदिरा गांधी नहर परियोजना कर दिया गया था। इससे पहले इसको राजस्थान नहर के नाम से जाना जाता था। ठीक है, इंदिरा गांधी नहर को राजस्थान की मरुगंगा भी कहा जाता है। ठीक है, यह पंजाब में ब्यास तथा सतलज नदी के संगम पर बने हरिके बैराज से निकाली गई है और इससे जो लाभान्वित राज्य है वो है राजस्थान, पंजाब व हरियाणा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन नंबर 46 कह रहा है नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर बना हुआ है। तो नागार्जुन सागर बांध जो है वो आंध्र प्रदेश में बना हुआ है और कृष्णा नदी पर बना हुआ है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कृष्णा नदी पर बना हुआ है। क्लियर है। कृष्णा नदी की अगर हम लोग बात करते हैं तो कृष्णा नदी से और चीज़ याद रखिएगा, इस पे एक ऊपरी कृष्णा परियोजना भी बना हुआ है जो कर्नाटक में है और एक श्री सैलम परियोजना भी बना हुआ है जो आंध्र प्रदेश में है। अगर हम गोदावरी की बात करते हैं तो गोदावरी से याद रखिएगा पंच पंचपाद परियोजना जो कि आंध्र प्रदेश में है, गोदावरी नदी पर बना हुआ है। अगर हम लोग बात कावेरी की करते हैं तो कावेरी से याद रखिएगा कि कावेरी पर एक मैटूर परियोजना है जो तमिलनाडु में बना हुआ है और एक शिव समुद्रम परियोजना है जो कर्नाटक में बना हुआ है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 47। क्वेश्चन नंबर 47 कह रहा है कि जादूगोड़ा का संबंध है, तो जादूगोड़ा का संबंध किस चीज़ से है? यूरेनियम के खनन से है। ये झारखंड राज्य के यूरेनियम जो है वो झारखंड राज्य के सिंहभूम तथा टाटानगर के समीप जादूगोड़ा में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यूरेनियम के खनन से। अगर हम बात अभ्रक की करते हैं तो अभ्रक से याद रखिएगा अभ्रक का सबसे बड़ा उत्पादक देश है चीन, और अगर भारत की बात करता है तो अभ्रक में भारत का जो सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है वो है आंध्र प्रदेश। अगर हम बात तांबा की करते हैं तो तांबा का सबसे बड़ा उत्पादक देश है चिली और भारत में है सबसे ज़्यादा उत्पादक राज्य मध्य प्रदेश। लौह अयस्क की बात करते हैं तो लौह अयस्क का सबसे बड़ा उत्पादक देश है चाइना और भारत में है उड़ीसा। यूरेनियम की बात करते हैं तो पूरे वर्ल्ड में है कजाकिस्तान और पूरे भारत में है आंध्र प्रदेश। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48। क्वेश्चन नंबर 48 कह रहा है ऑपरेशन फ्लड किस कार्य से संबंधित है। तो ऑपरेशन फ्लड जो है वो दुग्ध उत्पादन से संबंधित है और इसको श्वेत क्रांति के नाम से भी जाना जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दुग्ध उत्पादन। और भारत में जो श्वेत क्रांति के जनक हैं वो किसको माना जाता है? वर्गीज कुरियन को माना जाता है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 49। क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है केबुल लामजाओ जो विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है कहाँ पर है? तो केबुल लामजाओ कहाँ पे है? मणिपुर में है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, और ये जो तैरता हुआ उद्यान है ये लोकटक झील का एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है। ठीक है, अगर हम बात असम की करते हैं तो असम से याद रखिएगा मानस राष्ट्रीय पार्क, काजीरंगा, नामेरी, औरंग, ये सब कहाँ है? आसाम में है। मिजोरम की अगर बात करते हैं तो मिजोरम से याद रखिएगा माउंटेन, मुरलेन, डाम्फा अभ्यारण्य, ये सब मिजोरम में है। अगर हम बात मणिपुर की करते हैं तो मणिपुर से एक तो याद रखिएगा ही केबुल लामजाओ और साथ ही साथ याद रखिएगा सिरोही। मेघालय की बात करते हैं तो मेघालय से याद रखिएगा बलफक्रम राष्ट्रीय पार्क और सीजू अभ्यारण्य, ये दोनों मेघालय में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी मृदा कपास की खेती के लिए अधिक उपयुक्त है? तो कपास की खेती के लिए जो है वो काली मिट्टी, जिसको हम लोग रेगुर मिट्टी या फिर कपासी मिट्टी भी कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, काली मिट्टी। ठीक है, काली मिट्टी अगर हम लेटराइट काली मिट्टी जो है इसको हम लोग रेगुर मिट्टी के भी नाम से जानते हैं और इसमें जो जलधारिता क्षमता है वो सबसे ज़्यादा होती है, मतलब वाटर एब्जॉर्बिंग जो कैपेसिटी है वो सबसे ज़्यादा होती है। और जब ये वाटर इसमें सूख जाता है तो इसमें दरार पड़ जाती है, जिसके कारण इसको स्वतः जुताई वाली भी मिट्टी कहा जाता है। अगर हम बात लेटराइट मिट्टी की करते हैं तो लेटराइट मिट्टी से याद रखिएगा इसमें लौह और एल्युमिनियम की बहुलता पाई जाती है। अगर हम बात लाल मिट्टी की करते हैं तो लाल मिट्टी से याद रखिएगा इसमें भी लौह तत्व और एल्युमिनियम की बहुलता पाई जाती है और इसका जो लाल रंग होता है वो लोहे के ऑक्साइड के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 51। क्वेश्चन नंबर 51 कह रहा है कुल्ली कुल्लू घाटी किसके बीच स्थित है? तो जो कुल्लू घाटी है वो धौलाधार और पीर पंजाल के बीच स्थित है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, ये जो कुल्लू घाटी है ये धौलाधार और पीर पंजाल पर्वत श्रेणियों के बीच स्थित है। कुल्लू की घाटी को हम लोग पृथ्वी पर देवताओं की घाटी भी कहते हैं और यह जो घाटी है वो हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिला में ब्यास नदी के सहारे विस्तृत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 कह रहा है मणिपुर की सीमा किन राज्यों से लगता है? तो अगर हम भारत का मैप देखें तो मणिपुर में देखिएगा कि जो मणिपुर के उत्तर में हो जाएगा नागालैंड, दक्षिण में हो जाएगा मिजोरम, पश्चिम में हो जाएगा असम और पूर्व में हो जाएगा म्यांमार। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, Nagaland, Assam और मिजोरम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है कि भारत में राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार कितने प्रतिशत न्यूनतम वन का लक्ष्य निर्धारित है? तो देखिए इन्वायरमेंट को बैलेंस करने के लिए 33% वन, वन जो है वो जरूरी है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, 33%। Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 देखिए क्या कह रहा है कि एक्स को एक परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए 40% अंक चाहिए और वो 178 अंक प्राप्त करके 22 अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है, मतलब 44% उसको अंक चाहिए पास होने के लिए, 44%, लेकिन वो 178 अंक लेके आता है और 22 अंकों से फेल हो जाता है। तो अगर हम 22 अंक और जोड़ देते तो पास हो जाता, मतलब वो किसके बराबर हो जाता है, 40% के बराबर हो जाता है। तो 40% बराबर कितना हो जाएगा, 200। तो यहाँ से 100% की अगर आप वैल्यू निकालिएगा तब हो जाएगा 500, यानी इस क्वेश्चन यानी उसका जो टोटल मार्क्स था वो था 500, यानी ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा।
क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 कह रहा है एक वृत्त है, उसका केंद्र ओ है और पी क्यू एक स्पर्श रेखा है और angle R P Q, R P Q यानी ये वाला जो एंगल है वो 50 डिग्री दिया हुआ है, तो आपको पी ओ आर का मान निकालना है। पी ओ आर यानी इस वाले एंगल का मान निकालना है। देखिए तो इसका अगर एंगल ये 50 है तो ये वाले एंगल की बात अगर हम करते हैं, ये वाले एंगल की अगर सिंपल सा मतलब है angle O P R, angle O P R की बात करते हैं तो इसको हम लोग लिख सकते हैं 90 डिग्री माइनस में 50 degree is equal to 40 degree. अब जब ये 40 डिग्री है तो ये वाला भी एंगल 40 डिग्री होगा, क्योंकि ओ पी और ओ आर क्या है, दोनों इक्वल है। अब आप लोग पढ़े होंगे मैथ्स में कि जो इक्वल लाइंस होता है वो इक्वल एंगल सस्टेन करता है, तो ये 40 डिग्री है तो ये भी 40 डिग्री होगा और ये एंगल आप लोगों को निकालना है। तो आप लोग ये भी पढ़े होंगे कि sum of all angles of a triangle is 180 degree, तो यहाँ से 40 और 40 को ऐड कर दीजिएगा 80, और 180 में से अगर आप 80 माइनस कीजिएगा तब आपका आंसर आ जाएगा 100 डिग्री, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है अंडर रूट फिफ्टीन इक्वल टू दिया हुआ है थ्री पॉइंट एट एट, तो आपसे मान निकालने बोल रहा है अंडर रूट फाइव बाई थ्री। देखिए तो अगर अंडर रूट फाइव बाई थ्री का मान निकालने बोल रहा है, अंडर रूट फाइव बाई थ्री का मान निकालने बोल रहा है, हम ऊपर नीचे दोनों से थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो क्या हम ऐसे ही इसको लिख सकते हैं? फिर अंडर रूट फिफ्टीन हो जाएगा ऊपर और नीचे हो जाएगा थ्री, क्योंकि बाहर भी एक अंडर रूट का साइन है। अब इस अंडर रूट फिफ्टीन बराबर दिया हुआ है एक क्वेश्चन में थ्री पॉइंट एट एट अपॉन में थ्री, इसको अगर आप कैंसिल आउट कीजिएगा तो वन पॉइंट टू नाइन हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन नंबर 57 कह रहा है दो वर्ष के लिए 5% वार्षिक ब्याज की दर से निवेशित किसी धनराशि पर चक्रवृद्धि ब्याज तीन सौ अट्ठाईस रुपया है, उसी धनराशि पर उसी दर से उतनी ही समय अवधि के लिए साधारण ब्याज ज्ञात कीजिए। देखिए इसको करना कुछ नहीं है, पाँच परसेंट दिया हुआ है, पाँच परसेंट को फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर दीजिए तो एक बटा बीस आएगा, और टाइम कितना दिया हुआ है, दो वर्ष दिया हुआ है, तो इस बी को दो से स्क्वायर कर दीजिए, अगर टाइम तीन दिया हुआ रहेगा तो तीन कर दीजिएगा, तो यहाँ आ जाएगा 400 और जो आएगा उसी को आप प्रिंसिपल मान लीजिए। इसको हम लोग मान लिए प्रिंसिपल यानी मूलधन। अब पहले साल इस पे वन बाई फाइव लगेगा और दूसरे साल वन बाई फाइव लगेगा, यानी ट्वेंटी और ये ट्वेंटी। लेकिन आप लोगों को पता होगा कि दूसरे साल इंटरेस्ट पे भी इंटरेस्ट लगता है कंपाउंड इंटरेस्ट में, तो इस पे भी वन बाई फाइव लगेगा, यानी इस पे कितना लगेगा, वो वन लगेगा। मतलब टोटल जो कंपाउंड इंटरेस्ट है वो हो जाएगा फोर्टी वन। लेकिन क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन में दिया हुआ है थ्री ट्वेंटी एट दिया हुआ है, तो थ्री ट्वेंटी एट जो होगा वो 48 के बराबर हो, 41 के बराबर हो जाएगा और आपको वैल्यू चाहिए 400 का। तो यहाँ से जो प्रिंसिपल निकल के आ जाएगा वो 3200 निकल के आ जाएगा और 3200 निकल के आ जाएगा। फिर आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा, या फिर डायरेक्ट यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट कितना हो गया, 40 हो गया, तो 40 की मान डायरेक्ट आप निकाल लीजिए, तो 40 इंटू में 8 हो जाएगा 320, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा सही आंसर है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 कह रहा है यदि पांच क्रमिक पूर्णांक का योग पी है तो उनमें सबसे बड़ा पूर्णांक पी से किस प्रकार संबंधित है। देखिए किसी भी पाँच यानी ऑड नंबर की बात कर रहा है, ऑड नंबर का जो एवरेज है, ठीक है, वो एवरेज अगर दिया हुआ रहेगा, मान के चलिए कि पी है तो इसका एवरेज कितना हो जाएगा, ये पाँच का दिया हुआ तो इसका एवरेज हो जाएगा पी बाई फाइव। और जब भी किसी ऑड नंबर की बात कर रहा है यानी पाँच नंबर है तो ये जो बीच वाला होगा वही उसके एवरेज होगा, अगर वो नंबर कंटिन्यूड है तो। लेकिन यहाँ क्वेश्चन में कह भी रहा है कि पाँच क्रमिक मतलब लगातार संख्या की बात कर रहा है, तो ये तीसरे नंबर पर तो आ जाएगा पी बाई फाइव, यहाँ तक तो क्लियर हो चुका। अब ये पूछ रहा है पाँचवा अंक, तो पाँचवा यानी लगातार है, यानी पी बाई फाइव प्लस में वन और प्लस में वन, तो पाँचवा नंबर निकल जाएगा। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा, तब आ जाएगा पी बाई टेन अपॉन में फाइव, यानी ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा आ, नहीं सॉरी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वही हमारा सही आंसर होगा। देखिए इसको आप लोग ऐड कर लीजिएगा पी प्लस पी बाई फाइव और प्लस में वन प्लस में वन, तो यहाँ से फाइव एलसीएम हो जाएगा और ऊपर हो जाएगा पी और फाइव प्लस फाइव हो जाएगा, तो p plus ten by five यानी ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fifty nine. Question number fifty nine कह रहा है A plus B plus C का योग तीन सौ अस्सी है, मतलब A plus B plus C इस तीनों का योग दिया हुआ है तीन सौ अस्सी। उसके बाद कह रहा है ए बी के एक तिहाई के बराबर है तथा बी सी का पांचवा भाग है। अगर हम सी को फिफ्टीन एक्स मान लेते हैं, ठीक है, सी को फिफ्टीन एक्स मान लेते हैं, तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन बी कितना हो जाएगा फिफ्टीन एक्स अपॉन में फाइव यानी थ्री एक्स, और ए कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा थ्री एक्स अपॉन में थ्री यानी एक्स, ए एक्स हो जाएगा, बी थ्री एक्स हो जाएगा और सी फिफ्टीन एक्स हो जाएगा। अब इन तीनों को ऐड कर दीजिएगा, मतलब फिफ्टीन प्लस थ्री एटीन और प्लस में वन नाइनटीन, नाइनटीन एक्स बराबर हो जाएगा थ्री एटी, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी। अब क्वेश्चन पूछ क्या रहा है सी का मान, तो सी कितना है फिफ्टीन है, तो फिफ्टीन इंटू में ट्वेंटी कर दीजिएगा यानी थ्री हंड्रेड, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि है हमारा question number sixty. Question number sixty कह रहा है एक गोले के व्यास तथा शंकु की ऊंचाई में एक अनुपात एक रेशियो दो का अनुपात है, ठीक है। यदि दोनों को दोनों का आयतन समान हो तो उसकी त्रिज्याओं का अनुपात ज्ञात कीजिए। देखिए अगर हम बात करते हैं कि गोले के व्यास को हम लोग मान लेते हैं कितना, ये वन और टू का रेशियो दिया हुआ है, तो एक को हम लोग अगर एक्स मान लेंगे तो दूसरे को हमको टू एक्स मानना पड़ेगा। और हम लोगों को दिया क्या हुआ है कि गोले का आयतन इज इक्वल टू शंकु का आयतन, तो गोले का आयतन का फार्मूला क्या होता है four by three pi r cube, और शंकु का आयतन का फार्मूला क्या होता है one by three pi r square h होता है। अब देखिए तो इस वॉल्यूम पे ये आर, यहाँ से ये एक्स क्या है, ये डायमीटर है, गोले का व्यास है, और ये शंकु का ऊंचाई है। तो यहाँ पे रेडियस के जगह पे एक्स बाई टू रख दीजिएगा और इन दोनों को सॉल्व कीजिएगा, तो यहाँ से सॉल्व करने के बाद आपको आ जाएगा एक्स बराबर टू आर, ठीक है। अब शंकु के त्रिज्या और गोला के त्रिज्या, तो दोनों के बीच में अनुपात हो जाएगा वन अनुपात वन, यानी ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन।
क्वेश्चन नंबर 61 कह रहा है यदि 40 व्यक्ति 6 घंटे प्रतिदिन काम करके 300 मीटर लंबी दीवार 12 दिन में तैयार कर सकते हैं तो 30 व्यक्ति 8 घंटे प्रतिदिन कार्य करके 200 मीटर लंबी दीवार कितने दिनों में बना सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो वो आप लोग एक फार्मूला पढ़े होंगे एम वन डी वन। तो इस क्वेश्चन का बनाने का सबसे अच्छा तरीका है इसको ट्वेल्व इंटू में फोर्टी इंटू में सिक्स इंटू में टू हंड्रेड अपॉन में थ्री हंड्रेड इंटू में थर्टी इंटू में एट, इसको सॉल्व कर दीजिएगा तो आंसर आ जाएगा एट डेज। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number sixty two. Question number sixty two कह रहा है एक व्यक्ति अस्थिर पानी में seven one by two kilometre प्रति घंटे की गति से नौका चला सकता है। उसे पता चलता है कि उससे नदी के विरुद्ध जाने में उसकी धारा के साथ जाने से दोगुना समय लगता है। तदनुसार नदी की धारा की गति कितनी है। देखिए मान लीजिए कि धारा की जो चाल है वो एक्स किलोमीटर प्रति आवर है, तो धारा के साथ नाव की चाल कितनी हो जाएगी फिफ्टीन बाई टू प्लस में एक्स किलोमीटर, और धारा के विरुद्ध अगर बात करते हैं तब हो जाएगा फिफ्टीन बाई टू माइनस में एक्स किलोमीटर। अब इस अगर हम बात करते हैं तो दुगनी है, तो इसको हम इक्वेशन के फॉर्म में अगर हम लिखना चाहें तो लिख सकते हैं ना फिफ्टीन बाई टू प्लस में x is equal to fifteen by two minus में एक्स इंटू में टू। यही तो कह रहा है कि दोगुनी समय लगता है, तो इसके बराबर हम ये लिख सकते हैं। यहाँ की से एक्स की वैल्यू फाइंड आउट कर लीजिएगा, तब आ जाएगा two one by two kilometre प्रति घंटा। और हम लोग एक्स को ही धारा की चाल माने थे और एक्स ही हम लोगों से क्वेश्चन पूछ रहा है धारा की गति कितनी है, यानी two one by two kilometre हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number sixty three. Question number sixty three कह रहा है लॉग ए इंटू में बी, तो इसको तो सबको पता है log A plus log B होगा, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर कह रहा है एक पुस्तक विक्रेता को दो पुस्तकों पर दो सौ चालीस रुपये प्रति पुस्तक बेचने पर एक पुस्तक पर बीस परसेंट का लाभ और दूसरे पर बीस परसेंट की हानि होती है। तो देखिए यहाँ से आप लोग कुछ नहीं करना है, पहले पुस्तक की बात करते हैं तो दो सौ चालीस इंटू अपॉन में वन ट्वेंटी इंटू में हंड्रेड और दूसरे का निकालिएगा तो दो सौ चालीस अपॉन में एटी इंटू में हंड्रेड, तो ये हो जाएगा दो सौ और ये हो जाएगा तीन सौ, यानी उसका जो टोटल क्रय मूल्य होगा वो हो जाएगा पाँच सौ और टोटल जो विक्रय मूल्य हुआ वो हो गया चार सौ अस्सी रुपया। तो यानी उसको जो हानि हुआ वो बीस रुपये का हानि हो गया। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number sixty five. Question number sixty five देखिए वेन आर का क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा तो क्वेश्चन ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स कह रहा है यदि कट को 44, डॉग को 26 के रूप में लिखा जाता है तो डक को किस रूप में लिखा जाएगा। देखिए क्या कुछ नहीं है, सबकी प्लेस वैल्यू जो होती है वो जोड़ दिया है, मतलब सी यू टी है तो सी का जो प्लेस वैल्यू है वो थ्री है, यू का ट्वेंटी वन है और टी का कितना है ट्वेंटी है, इन तीनों को जोड़ दिया है तो आ गया फोर्टी फोर। इसी तरह से आप लोग डक का भी जोड़ दीजिएगा, मतलब फोर प्लस में ट्वेंटी वन प्लस में थ्री और प्लस में इलेवन तो आ जाएगा थर्टी नाइन, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन, इसमें त्रिभुज काउंट करना है, त्रिभुज काउंट कीजिएगा तो सोलह त्रिभुज होगा, तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा सही आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 68। Question number 68 कह रहा है, श्रेणी है, सीरीज का क्वेश्चन है, 1 5 11 19 29 और 41 दिया हुआ है। देखिए किया कुछ नहीं है, 1 में 4 ऐड किया है तो यहाँ लेके आया 5, उसके बाद 5 में 6 ऐड किया है तो लेके आया 11, ठीक है, 11 में 8 ऐड किया है तो लेके आया है 19। मतलब यहाँ देखिए 4 6 8, अगले बार में 10 ऐड होगा, फिर 12 ऐड होगा, फिर 14 ऐड होगा। इसी सीरीज को कंटिन्यू करते जाइएगा तो लास्ट में जो आएगा वो 55 आएगा। क्वेश्चन नंबर 69 कह रहा है अमित उत्तर की ओर 40 मीटर चलता है, बाईं ओर, फिर वो अपनी दाईं ओर मुड़ जाता है तथा 15 मीटर चलता है। देखिए अगर यहाँ से हम बात करते हैं कि यहाँ से चलना शुरू करता है तो वो उत्तर की ओर कितना चलता है, उत्तर की ओर 40 मीटर चलता है, फिर वो अपनी दाईं ओर मुड़ जाता है और 15 मीटर चलता है, ठीक है। फिर उसके बाद वो पुनः अपनी दाईं ओर मुड़ जाता है और 40 मीटर चलता है, फिर वो 40 मीटर चल रहा है और फिर वो अपनी बाईं ओर 25 मीटर चलता है, बाईं ओर चला जाता है कितना, 25 मीटर चलता है। तो बताइए कि अपने प्रारंभिक दूरी से कितना है, तो ये 15 मीटर ये और 25 मीटर ये, तो 15 प्लस 25 यानी 40 मीटर वो अपने दूरी पर है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 70। Question number 70 कह रहा है छह दोस्त एक वृत्ताकार गहरे में बैठे हुए, सूरज जो कि राजन की बाईं ओर है तथा अनिल के दाईं ओर है, ठीक है। इसको अरेंज कर लीजिएगा, इसको अरेंज करके बना लीजिएगा। ये छः लोग बैठे हुए हैं सर्कल में, इसको आप लोग लीनियर सिटिंग अरेंजमेंट्स में भी बना सकते हैं, उसके बाद सर्कल में बैठा दीजिएगा, क्लियर है। और फिर स्थान बदल लेने बोलेगा। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आप लोग बना लीजिएगा, अगर कोई दिक्कत होगा तो आप मेरे से कमेंट करके पूछ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 71। Question number 71 कह रहा है यदि किसी कूट भाषा में मेंटोर को S P U O F N लिखा हुआ है, ये क्या कुछ नहीं है, सब में प्लस वन कर दिया है और अपोजिट डायरेक्शन में लिख दिया है। मतलब जैसे कि M E N T O R है और इसको लिख दिया है क्या, S P U O F N, ठीक है। इस आर में वन प्लस किया है तो एस आ गया है, ओ में वन प्लस किया है तो पी आ गया है, टी में वन प्लस किया है तो यू आ गया है, एन में वन प्लस किया है तो ओ आ गया है, ई में वन प्लस किया है तो एफ और एम में वन, मतलब अपोजिट डायरेक्शन में वन वन प्लस करके लिख दिया है। तो इसी तरह से आप अगर स्पोर्ट का पूछ रहा है तो स्पॉट में वन वन प्लस करके लिखिएगा, तब आ जाएगा U S P Q T, जो कि है हमारा option number D. Next question है question number 72। Question number 72 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन फिनलैंड की राजधानी है, ठीक है। फिनलैंड की राजधानी की ये बात कर रहा है, तो फिनलैंड की राजधानी कौन है, तो ऑप्शन नंबर डी यानी हेलसिंकी जो है वो फिनलैंड की राजधानी है। अगर रिजबेकी कहा जाए तो ये आयरलैंड आइसलैंड की राजधानी है। लीमा की बात करते हैं तो लीमा जो है वो पेरू की राजधानी है और हवाना जो है वो क्यूबा की राजधानी है।
क्वेश्चन नंबर 73 कह रहा है अड़तीसवां राष्ट्रीय खेल किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? तो अड़तीसवां राष्ट्रीय खेल जो था वो 2020 में ही आयोजित किया जाना था, कहाँ? उत्तराखंड में। और उनचालीसवां यानी 39 जो अंतर्राष्ट्रीय खेल था वो 2022 में आयोजित होगा मेघालय में। मतलब अड़तीसवां 2020 वाला उत्तराखंड और 2022 जो कि थर्टी नाइन्थ है वो मेघालय में आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 74। क्वेश्चन नंबर 74 कह रहा है विश्व रक्तदान दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो विश्व रक्तदान दिवस जो है वो 14 जून को मनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। 14 अप्रैल को मनाया जाता है अंबेडकर जयंती, 14 सितंबर को मनाया जाता है हिंदी दिवस और 14 अगस्त को मनाया जाता है संस्कृत दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 75। क्वेश्चन नंबर 75 कह रहा है भारतीय रेलवे की घोषणा के अनुसार किस देश के साथ पहली बौद्ध सर्किट ट्रेन चलाई गई थी? ये कल के सेट में भी क्वेश्चन आया था। ये भारत और नेपाल के बीच चलाई गई थी। कब? अक्टूबर 2019 में नई दिल्ली के सफदरगंज स्टेशन से शुरू किया गया था और बुद्ध से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट स्थल हैं उन सब का ये भ्रमण करवाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी यानी भारत और नेपाल के बीच चलाया गया है। क्वेश्चन नंबर 76 कह रहा है फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2020 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो फीफा 17 महिला विश्व कप 2020 का आयोजन भारत में किया जाना है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो हमारा सही आंसर है। लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण ये जो था ये पहले नवंबर 2020 में आयोजित किया जाना था, लेकिन अब इसको फरवरी और मार्च 2021 में शेड्यूल्ड कर दिया गया है। क्लियर है। अगर हम बात फीफा की करते हैं तो फीफा का हेडक्वार्टर है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में और फीफा के प्रेसिडेंट हैं अभी तत्कालीन, जिनका नाम है जियानी इन्फेंटिनो। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 77। क्वेश्चन नंबर 77 कह रहा है भुगतान बैंक के संदर्भ में निम्न में से क्या सही है? तो ये ग्राहकों को ऋण नहीं दे सकते, ये बिल्कुल सही है। भुगतान बैंक जो है वो ग्राहकों को ऋण नहीं दे सकता है। ये मांग जमा स्वीकार कर सकते हैं, ये सही है, ये मांग जमा जो है वो स्वीकार कर सकते हैं। तीसरा है यह डेबिट कार्ड जारी कर सकता है लेकिन क्रेडिट कार्ड नहीं, तो ये भी बिल्कुल सही है। भुगतान बैंक जो है वो डेबिट कार्ड तो जारी कर सकता है लेकिन क्रेडिट कार्ड नहीं जारी कर सकता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि 1, 2 और 3 तीनों क्या है, सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 78। क्वेश्चन नंबर 78 कह रहा है भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था का अर्थ है। तो देखिए मिश्रित अर्थव्यवस्था का अर्थ है राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट सेक्टर दोनों का सह अस्तित्व होना, मतलब राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में सार्वजनिक क्षेत्र के साथ साथ निजी क्षेत्र का भी सह अस्तित्व होना ही मिश्रित अर्थव्यवस्था का अर्थ होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में सार्वजनिक क्षेत्र के साथ साथ निजी क्षेत्र का विद्यमान होना।
क्वेश्चन नंबर 79 कह रहा है गरीबी उन्मूलन का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था। ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, लेकिन इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो तो होगा छठी पंचवर्षीय योजना। देखिए बहुत सारे लोग इसको ये बोलते हैं पांचवी पंचवर्षीय योजना, लेकिन याद रखिएगा छठी पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था, लेकिन पांचवी पंचवर्षीय योजना में गरीबी उन्मूलन पर बल दिया गया था। ठीक है, नारा नहीं दिया गया था, गरीबी उन्मूलन पर बल दिया गया था, लेकिन गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था छठी पंचवर्षीय योजना में। अगर हम बात और ऑप्शन की करते हैं तो तृतीय पंचवर्षीय योजना जो था वो उन्नीस सौ इकसठ से लेकर उन्नीस सौ छियासठ तक था और इस योजना में अर्थव्यवस्था को आत्मनिर्भर बनाने पर जोर दिया गया था। अगर हम चतुर्थ पंचवर्षीय योजना की बात करते हैं तो ये 1969 से लेकर 1974 तक था और इसमें अस्थिरता के साथ आर्थिक विकास और आत्मनिर्भरता के आधिकारिक प्राप्ति की गई थी। अगर हम बात पांचवी पंचवर्षीय योजना की बात करते हैं तो ये उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ अठहत्तर तक था और छठी पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ अस्सी से लेकर उन्नीस सौ पचासी तक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 80। क्वेश्चन नंबर 80 कह रहा है प्राचीन भारत के इतिहास में दक्षिण भारत में शासन करने वाले राजवंशों में चोल वंश का महत्वपूर्ण स्थान है। प्रशासन की सुविधा हेतु संपूर्ण चोल साम्राज्य को छह प्रांतों में विभाजित किया गया था। चोल काल में प्रांतों को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता था? देखिए इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मंडलम कहा जाता था, यानी ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, फिर चोल काल में जो प्रांतों को मंडलम कहा जाता था, फिर मंडलम को कोटम में, कोटम को नाडु में और नाडु को कुरम में विभक्त किया गया था। ठीक है, मंडलम को किस में किया गया था? मंडलम को कोटम में और कोटम को नाडु में और नाडु को कुरम में विभक्त किया गया था। क्लियर है। चोल साम्राज्य की अगर बात करते हैं तो चोल साम्राज्य का जो संस्थापक था वो था विजायल। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 81। क्वेश्चन नंबर 81 कह रहा है सम्राट अशोक ने अपनी प्रजा के नैतिक विकास के लिए जिन आचारों की संहिता का पालन का बात कहा था उस अभिलेखों में क्या कहा गया है? तो उसे अभिलेखों में क्या कहा गया है? धम्म कहा गया है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, अब आ, इसके शिलालेख अगर हम पांचवें शिलालेख की बात करते हैं तो पांचवें शिलालेख के अनुसार ही इसने अशोक ने धम्म प्रचार के लिए धम्म महामात्रों की नियुक्ति किया था। और इससे एक चीज और याद रखिएगा, अशोक ने धर्म प्रचार के लिए अपने पुत्र महेंद्र और अपनी पुत्र संघमित्रा को श्रीलंका भेजा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 82। क्वेश्चन नंबर 82 कह रहा है उदयन ने गंगा एवं सोन नदी के संगम पर पाटलिपुत्रा नामक नगर की स्थापना की, इसकी जानकारी निम्नलिखित में से किस स्रोत से प्राप्त होती है? तो परिसीवर पर्वन से भी, गार्गी संहिता से भी और बालू पुराण से भी, सभी से इसकी प्राप्त होती है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, और ये तीनों से ही पता चलता है कि उदयन ने गंगा और सोन नदी के संगम पर पाटलिपुत्रा नामक शहर की स्थापना की थी और फिर इसको वो क्या किया था, राजधानी भी बनाया था। उदयन की अगर शासनकाल देखा जाए तो 460 से लेके 444 ईसा पूर्व उदयन का शासनकाल था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 83। क्वेश्चन नंबर 83 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है। मेगास्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य सही सुमेलित है। मेगास्थनीज की अगर बात करते हैं तो मेगास्थनीज से याद रखिएगा यह सेलुकस निकेटर का दूत था और ये लगभग सात वर्षों तक चंद्रगुप्त के दरबार में रहा था। इसने एक इंडिका नामक पुस्तक भी लिखी थी और इसके अनुसार भारतीय समाज को सात वर्गों में विभाजित किया गया था। फाहियान चंद्रगुप्त द्वितीय सही है, हेनसोंग हर्षवर्धन सही है। यानी इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सभी सही सुमेलित हैं। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 84। क्वेश्चन नंबर 84 कह रहा है कि चंद्रगुप्त प्रथम घटोत्कच का उत्तराधिकारी था। इसने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की तथा तीन सौ उन्नीस ईस्वी में गुप्त संवत की शुरुआत की। गुप्त संवत एवं शक संवत के मध्य कितने वर्षों का अंतर है? तो देखिए चंद्रगुप्त मौर्य जो था वो गुप्त संवत की शुरुआत तो तीन सौ उन्नीस में किया था, और अगर शक संवत की बात करते हैं तो शक संवत कनिष्क के द्वारा शुरुआत किया गया था। कब? सेवेंटी एटी सब में। तो 319 में से 78 माइनस कर दीजिए तब आंसर आ जाएगा 241, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 85। क्वेश्चन नंबर 85 कह रहा है शिवाजी के नेतृत्व में मराठा शक्ति के उत्थान को मध्यकालीन भारत के इतिहास की एक महत्वपूर्ण घटना के रूप में जाना जाता है। 16 जून सोलह सौ चौहत्तर में शिवाजी ने रायगढ़ में अपना राजाभिषेक किस विद्वान के सहयोग से किया था? तो शिवाजी का जो राजाभिषेक था वो काशी के प्रसिद्ध विद्वान श्री गंगा भट्ट के सहयोग से रायगढ़ में करवाया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B, Sadashiv Rao Bhau से याद रखिएगा ये पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठा सेना का प्रतिनिधित्व किया था। क्वेश्चन नंबर 86 कह रहा है कि बंगाल में भक्ति आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? तो बंगाल में भक्ति आंदोलन के प्रवर्तक थे चैतन्य। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो हमारा सही आंसर है। ठीक है, और इनसे एक चीज और याद रखिएगा, चैतन्य के जो दर्शन सिद्धांत थे इनको अचिंत भेदा भेदभाव के नाम से जाना जाता है। अगर हम बात दादू दयाल की करते हैं तो इनके नेतृत्व में निपक नमक आंदोलन की शुरुआत हुई थी। रैदास की बात करते हैं तो ये रामानंद के शिष्य थे और मोची का भी काम करते थे। वीरभान से याद रखिएगा ये भी भक्ति आंदोलन के ही संत थे और इनका जन्म पंजाब में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 87। क्वेश्चन नंबर 87 कह रहा है निम्न में से कौन सा कथन सही है? 1505 ईस्वी में फ्रांसीसी the Almeida Bharat में प्रथम पुर्तगाली वायसराय बनकर आया था, ये बिल्कुल सही है। और पुर्तगालियों ने अपनी पहली व्यापारिक कोठी कोचीन में स्थापित किया था, ये भी सही है। और कब स्थापित किया था? 1503 में। फ्रांसीसी the Almeida से याद रखिएगा इसी ने ब्लू वाटर पॉलिसी भी चलाई थी। क्लियर है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक और दो दोनों सही है। Question number 88, question number 88 कह रहा है किस एक्ट के तहत बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा? तो ये 1833 ईस्वी का जो चार्टर अधिनियम था इसी के तहत बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। और उस समय लॉर्ड विलियम बेंटिक जो था वो भारत का गवर्नर जनरल था, इसीलिए लॉर्ड विलियम बेंटिक जो था वो भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बन गया। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 1833 का चार्टर एक्ट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 89। क्वेश्चन नंबर 89 कह रहा है निम्न में से किसने हैदराबाद राज की स्थापना की थी? तो हैदराबाद राज की स्थापना किया था चिंकलीज खान ने। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा सही आंसर है। ठीक है, अगर हम बात साद, सादतुल्ला खान की करते हैं तो इसने कर्नाटक की स्थापना की थी। सादत खान की बात करते हैं तो इसने अवध की स्थापना की थी और मुर्शिद कुली खान ने बंगाल का स्थापना किया था, संस्थापक था। क्वेश्चन नंबर 90 कह रहा है मैंगलोर की संधि कब हुई थी? तो मैंगलोर की जो संधि थी वो सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में टीपू सुल्तान और अंग्रेजों के मध्य हुई थी और इसी से द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध समाप्त हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 91। क्वेश्चन नंबर 91 कह रहा है कि अस्थायी बंदोबस्त व्यवस्था के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो अस्थायी बंदोबस्त व्यवस्था को लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में शुरू किया गया था, बिल्कुल सही है। और जमींदारों की इस व्यवस्था में भूस्वामी बना दिया गया था, ये भी सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 1 और 2। क्वेश्चन नंबर 92 कह रहा है कांग्रेस के कराची अधिवेशन 1931 की अध्यक्षता निम्न में से किसने की थी? तो कांग्रेस का कराची अधिवेशन 1931 सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा अध्यक्षता किया गया था। और इससे एक चीज़ याद रखिएगा, इसी अधिवेशन में पहली बार मौलिक अधिकारों की मांग की गई थी और इसमें गांधी इरविन समझौता को स्वीकारा भी गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C Sardar Vallabh Bhai Patel. Question number 93 कह रहा है निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? साइमन कमीशन की सिफारिश पर विचार करने के लिए नवंबर 1930 में सही नहीं है पूछ रहा है यहाँ पे। तो साइमन कमीशन की सिफारिश पर विचार करने के लिए नवंबर 1930 में प्रथम गोलमेज सम्मेलन का आयोजित किया गया, तो ये तो सही है। इस सम्मेलन में गांधी जी ने कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में हिस्सा लिया था, ये गलत है। प्रथम गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस की तरफ से कोई भाग नहीं लिया था, कांग्रेस की तरफ से सिर्फ और सिर्फ दूसरे सम्मेलन में, गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया गया था। क्लियर है? <coughs> सॉरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 94। क्वेश्चन नंबर 94 कह रहा है किस केस में अरविंद घोष पर मुकदमा चलाया गया था? तो अरविंद घोष पर मुकदमा चलाया गया था अलीपुर षड्यंत्र केस में। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ये जनरली 18 मई 1908 की घटना है। इसमें कोलकाता के अलीपुर अदालत में अवैध शस्त्र रखने के कारण 34 व्यक्तियों पर अलीपुर षड्यंत्र केस का मुकदमा चला था और इसी में अरविंद घोष भी शामिल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 95। क्वेश्चन नंबर 95 कह रहा है ईस्ट इंडिया एसोसिएशन के संस्थापक निम्न में से कौन थे? तो ईस्ट इंडिया एसोसिएशन के संस्थापक थे दादा भाई नौरोजी और इसकी स्थापना 1866 में लंदन में की गई थी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A Dada Bhai Naoroji. और इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो ये था कि जो भारत के लोगों की समस्या है और जो भारत की लोग की जो मांग है इससे ब्रिटेन को अवगत कराया जाए और भारतवासियों के पक्ष में इंग्लैंड में एक जन समर्थन तैयार किया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 96। क्वेश्चन नंबर 96 कह रहा है लीडर पत्र के संपादक निम्न में से कौन से थे? तो लीडर पत्र के संस्थापक थे मदन मोहन मालवीय। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। मदन मोहन मालवीय से याद रखिएगा इन्होंने हिंदुस्तान, मर्यादा, पत्रिकाओं और अभि अभ्युदय, ये सब पत्रिकाओं के लेखक और संपादक का काम इन्होंने मदन मोहन मालवीय के द्वारा ही किया गया है। मदन मोहन मालवीय से एक चीज़ याद रखिएगा, इन्हें महामना के नाम से भी जाना जाता है और इन्होंने 1915 में हिंदू महासभा की स्थापना भी की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 97। क्वेश्चन नंबर 97 कह रहा है पूना समझौता किस वर्ष हुआ था? पूना समझौता जो हुआ था वो हुआ था 1932 में भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के बीच पुणे के यरवदा सेंट्रल जेल में 26 सितंबर 1932 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 98। क्वेश्चन नंबर 98 कह रहा है कि भारत में सोने के सिक्के सर्वप्रथम किसके द्वारा जारी किया गया था? तो भारत में जो सोने के सिक्के थे वो सर्वप्रथम हिंदी यूनानियों के द्वारा जारी किया गया था। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। लेकिन यहाँ एक चीज़ और पूछा जाता है कि सबसे ज़्यादा शुद्ध सोने के सिक्के किसके द्वारा जारी किए गए थे? तब वो कुषाणों के द्वारा जारी किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 99। क्वेश्चन नंबर 99 कह रहा है बाघ की गुफा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो बाघ की गुफा है वो मध्य प्रदेश के धार जिले में स्थित है, ठीक है। और इसका निर्माण पांचवीं और छठी शताब्दी के बीच हुआ था और यह गुफाएं जो है वो अपनी भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध हैं। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो सही आंसर होगा, मध्य प्रदेश के धार जिले में स्थित है। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा राजवंश त्रिपक्षीय संघर्ष में शामिल नहीं था? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पुष्पभूति वंश, ठीक है। बाद बाकी जो कन्नौज के लिए तीन राजवंश थे, गुर्जर प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूट के मध्य त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ था, ठीक है। और इस संघर्ष में अंतिम रूप से विजय कौन हुआ था? इस रूप में अंतिम रूप से प्रतिहार वंश जो था वो विजय हुआ था। क्लियर है? चलिए, तो आशा करता हूं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ आप लोग अपने मार्क्स कमेंट करके बताइएगा। और एक और क्वेश्चन जो मैं आप लोगों से पूछा था कि एक सुटेबल टाइमिंग बताइए जिस सुटेबल टाइमिंग में आप लोग ऑनलाइन आ सकते हैं और आप लोग ये टेस्ट दे सकते हैं। Thanks for watching.